Hello guys, welcome to my YouTube channel Creative Nishu. उम्मीद करती हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं हूँ निशा कौशिक और आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ organic chemistry का नेक्स्ट टॉपिक। जैसा कि आप सब जानते हैं, इससे पहले वीडियो में हमने किया था हाइड्रोकार्बन्स के बारे में, ठीक है। हाइड्रोकार्बन के Classification के बारे में हमने स्टडी की थी। तो आज की वीडियो में मैं आपके लिए जो नेक्स्ट टॉपिक लेकर आई हूँ वो है alkanes. तो आज हम alkanes के बारे में जानेंगे। इससे पहले आप एक बार प्लीज़ मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं alkanes. हाइड्रोकार्बन्स की Classification में हमने पढ़ा था एल्केन जो होते हैं वो एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन होते हैं। एलिफेटिक मतलब ओपन चेन हाइड्रोकार्बन, ठीक है। तो इसमें alkanes में कार्बन कार्बन के बीच में सिंगल बॉन्ड होते हैं और इसी वजह से ये सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन भी इनको बोला जाता है। इनकी एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन होती है क्योंकि ये चार सिग्मा बॉन्ड यानी सिंगल बॉन्ड बनाते हैं हाइड्रोजन के साथ या फिर अदर कार्बन के साथ, तो इसीलिए इनकी हाइब्रिडाइजेशन जो होती है वो एस पी थ्री होती है। General formula of alkanes C N H two N plus two, जिसमें N is the number of carbon atom, जहाँ पे एन की value number of carbon atom से हम प्रेजेंट करेंगे। और इसका जो सफिक्स साउंड होगा यानी कि एल्केन से बनने वाले कंपाउंड जो होंगे उनके पीछे जो साउंड लगेगा that is ane, like methane, ethane, propane. तो यहाँ से एन से हमें पता लग जाएगा कि वो कंपाउंड एल्केन की होमोलोगस सीरीज से रिलेटेड है। तो चलिए एक बार नंबर ऑफ कार्बन एटम की सीरीज को हम जान लेते हैं। तो जिस भी कंपाउंड में number of carbon atom one होगा that is meth, number of carbon atom two that is eth, three पे प्रॉप, फोर पे ब्यूट, फाइव पे पेंट, सिक्स पे हेक्स, सेवन पे हेप्ट, एट पे ऑक्ट, नाइन पे नन, टेन पे डेक, ठीक है। तो ये है नंबर ऑफ कार्बन एटम की सीरीज। तो एक बार जरूर आप सभी इस सीरीज को रिवाइज कर लीजिएगा क्योंकि ये सीरीज आगे नोमेनक्लेचर में बहुत ज़्यादा काम आने वाली है। चलिए मैं आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू समझाती हूँ। जैसे अगर हमको प्रिपेयर करना हो मीथेन, तो फर्स्ट स्टेप होगा हम इसको टू पार्ट में डिवाइड कर लेते हैं, मिथ प्लस एन। तो एन से हमें पता लग गया कि ये एल्केन का ही एक कंपाउंड है, एल्केन सीरीज का। तो इसमें हम जो जनरल फॉर्मूला रखेंगे वो होगा हमारा C N H two N plus two. यहाँ पे एन की वैल्यू अगर हमको पता होगी तो हम इजीली निकाल सकते हैं। तो मिथ में हमने पढ़ा था कार्बन की वैल्यू कितनी होती है, वन, ठीक है। तो यहाँ से नंबर ऑफ कार्बन एटम यानी एन की वैल्यू हमारी पता लग जाएगी वन। तो ये वन वैल्यू हम पुट करेंगे जब इस फॉर्मूले में, तो इस तरह से C one H two multiply one plus two, तो यहाँ से हमारा मॉलिक्यूलर फॉर्मूला जो है मीथेन का वो निकल कर आ जाएगा C H four, that is called methane. और अगर मीथेन का हमने जो मीथेन होता है ये हमें पाया जाता है कोल माइंस में और मैशी एरियाज़ में, मर्सी एरियाज़ जहाँ पे लाइक मडी एरियाज, मिट्टी वगैरह की जो कीचड़ वगैरह के खाने होती है इस तरह से, तो वहाँ पे हमको ये मीथेन पाया जाता है। इसका स्ट्रक्चरल फॉर्मूला जो होगा वो कुछ इस तरह से होगा, कार्बन और वो कनेक्ट होगा सिंगल सिंगल चार हाइड्रोजन एटम के साथ। इसकी जो शेप होती है वो टेट्राहेड्रल होती है। Molecular mass 16 A M U, common name marsh gas. Marsh gas पता है ना आप सभी को, इसलिए बोला गया है इसको क्योंकि ये मार्सी एरियाज में पाया जाता है। प्रिपरेशन जो होगी इसकी लेबोरेटरी में होगी। सबसे पहली प्रिपरेशन जो होगी वो by the action of sodium acetate on soda lime. Soda lime आप सभी एक बार ध्यान से देख ले और रिवाइज कर ले। सोडा लाइम जो होता है वो हमारा होता है sodium hydroxide plus calcium oxide, इसी को ही हम बोलते हैं सोडा लाइम। ये बहुत भी आगे बहुत सारी केमिकल रिएक्शन में काम आने वाला है। तो sodium hydroxide plus calcium oxide that is called soda lime. तो सोडा लाइम की रिएक्शन कराएंगे जब हम सोडियम एसिटेट के साथ तो हमारा मीथेन फॉर्म हो जाएगा। आइए देखते हैं यहाँ पे, ये है हमारा कार्बोक्सिलिक सोडियम का जो कार्बोक्सिलिक साल्ट है, ठीक है, इसी को ही हम बोलते हैं सोडियम एसिटेट। और जब ये रिएक्शन करेगा sodium hydroxide plus calcium oxide यानी सोडा लाइम के साथ, इसको हीट करेंगे तो हमारा सोडियम कार्बोनेट प्लस मीथेन बन जाएगा। और इसी रिएक्शन को हम कहते हैं डी कार्बोक्सिलेशन। डी कार्बोक्सिलेशन क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें सी ओ टू यानी जो हमारा देखो यहाँ पे जो सी ओ टू मॉलिक्यूल है यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड है, ये मॉलिक्यूल हमारा अलग हो गया है, ठीक है। जहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड का क्या होता है, एलिमिनेशन होता है, उस रिएक्शन को बोलते हैं डी कार्बोक्सिलेशन। तो इसलिए इस रिएक्शन का नाम डी कार्बोक्सिलेशन रिएक्शन रखा गया है। तो जो हमारी होमोलोगस सीरीज होगी एल्केन की वो कुछ इस तरह से होगी। मीथेन सी एच फोर, इथेन में यहाँ पे टू सी एच आ जाएंगे, C H three bond C H three, propane में C H three C H two C H three. तो इस तरह से हमारी ये सीरीज आगे बढ़ती जा रही है। तो इसमें हम एक इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में स्टडी करेंगे, that is isomerism. तो जैसा हम, जैसा हम देख रहे हैं आगे आगे जैसे हम हायर एल्केन की तरफ बढ़ते जा रहे हैं इस तरह से, तो हम देख रहे हैं कि इनका, हम क्या देखते हैं कि मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम रहेगा सबका, लेकिन इनका structure डिफरेंट होता जाएगा। आइए देखते हैं एग्जाम्पल में। देखिए जैसे हमारे मीथेन है, मीथेन में एक ही पॉसिबल structure हमारा दिख रहा है, ठीक है। इधर इथेन में भी हमारा जो पॉसिबल structure है वो भी यही है, सिर्फ एक ही structure पॉसिबल है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या देख रहे हैं हम, no possibility to arrange in other structure due to one और टू कार्बन। प्रोपेन में भी कुछ इसी तरह से नो पॉसिबिलिटी दिख रही है। ये देखो कार्बन कार्बन कार्बन, ये प्रोपेन हो गया हमारा, इसमें भी सिर्फ एक ही पॉसिबल structure हमारा दिख रहा है। लेकिन जैसे जैसे हम हायर एल्केन की तरफ बढ़ेंगे, जैसे ब्यूटेन, पेंटेन, हेक्सेन, तो structure की पॉसिबिलिटी क्या होती जाएगी, इंक्रीज होती जाएगी, एक से ज़्यादा हमको structure देखने को मिलेंगे। तो इसी को जैसे हम एग्जाम्पल में देखते हैं, यहाँ पे ब्यूटेन, ब्यूटेन है, तो एक तो ये स्ट्रेट structure हो गया ब्यूटेन का, जहाँ पे मैं चार कार्बन को एक स्ट्रेट लाइन में लिख रही हूँ, ठीक है।
तो एक तो ये structure हो गया। दूसरा पॉसिबल structure क्या हुआ जिसमें तीन कार्बन और मिडिल कार्बन के साथ हमने एक कार्बन और अटैच कर दिया, जिसमें देखो यहाँ पे दोनों में मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है, सेम है, पर इन दोनों का structure क्या है, डिफरेंट है। यहाँ पे स्ट्रेट लाइन structure है और यहाँ पे structure अलग है, ठीक है। इसको हम आइसो ब्यूटेन भी बोल सकते हैं, ठीक है। तो इसी इफेक्ट को बोलते हैं, इसी फिनोमिनन को बोलते हैं isomerism. Isomerism is the phenomenon in which molecular formula of the compound is same but different structural formula. इसकी Definition को एक बार देख लेते हैं। The phenomenon of existence of two or more compound possessing same molecular formula but different properties of structure, such compound called isomer. उन कंपाउंड्स को आइसोमर बोलेंगे और इस फिनोमिनन को क्या बोलेंगे, isomerism. क्योंकि यहाँ पर देखो डिफरेंट structure आ रहे हैं, ठीक है, same molecular formula but different structure होने की वजह से इनकी प्रॉपर्टी में क्या आ जाएगा, डिफरेंस आ जाएगा। तो इसी इफेक्ट को बोलते हैं हम isomerism. कुछ इसी तरह से पेंटेन में भी होगा। तो जो यहाँ पे स्ट्रेट लाइन जो बन रही है कार्बन कार्बन की, जहाँ पे पांच कार्बन मिलकर स्ट्रेट structure फॉर्म कर रहे हैं, उसको हम नॉर्मल पेंटेन बोलते हैं। यहाँ पे हम क्या देख रहे हैं, चार कार्बन स्ट्रेट में है और एक कार्बन के साथ जो है दूसरा कार्बन अटैच है, तो इसको आइसोपेंटेन बोलेंगे। इधर हम क्या देख रहे हैं, तीन कार्बन स्ट्रेट में है और इधर मिड कार्बन के साथ एक दो कार्बन अटैच है, तो इसको हम नियोपेंटेन बोलते हैं। तो इससे हम क्या देखते हैं, so we realise that higher number of carbon atom increase in alkane. जैसे जैसे कार्बन का नंबर बढ़ता जाता है एल्केन में, we get more isomer, तो हमको बहुत ज़्यादा आइसोमर देखने को मिलते हैं, ठीक है, यानी एक से ज़्यादा structure देखने को मिलते हैं एल्केन में। तो इस तरह से हेक्सेन की अगर हम बात करें तो हेक्सेन में हम फाइव आइसोमर देखने को मिलेंगे, हेप्टेन में हमें नाइन आइसोमर देखने को मिलेंगे। और इसी तरह अगर हम सी टेन यानी कि जहाँ पे कार्बन का number number of carbon atom ten होंगे, तो वहाँ पे हमें सेवेंटी फाइव आइसोमर्स देखने को मिलेंगे। तो that phenomenon is known as isomerism. तो अगर हम structure की बात करें तो जहाँ पर कार्बन एटम सिर्फ हाइड्रोजन के साथ अटैच होगा या फिर कोई एक कार्बन एटम दूसरे कार्बन एटम के साथ अटैच होगा, तो इसको हम बोलेंगे प्राइमरी कार्बन या फिर वन डिग्री कार्बन, ठीक है। और अगर कोई कार्बन दो कार्बन एटम के साथ अटैच होगा तो उसको हम बोलेंगे सेकेंडरी कार्बन या टू डिग्री कार्बन। और अगर एक कार्बन तीन कार्बन के साथ अटैच होगा तो इसको हम बोलेंगे टर्सरी कार्बन या फिर थ्री डिग्री कार्बन। और इसी तरह से अगर कोई एक कार्बन चार कार्बन के साथ अटैच होगा तो उसको हम बोलेंगे क्वाटरनरी कार्बन और फोर डिग्री कार्बन। जैसा कि इस structure में आप सभी देख पा रहे हैं, यहाँ पर देखो ये structure, यहाँ पर ये कार्बन सिर्फ एक कार्बन से अटैच है तो इसको बोलेंगे हम प्राइमरी कार्बन।
या फिर वन डिग्री कार्बन। यहाँ पे ये कार्बन दो कार्बन से अटैच है तो इसको हम बोलेंगे सेकेंडरी कार्बन। और यहाँ पर ये कार्बन चार कार्बन से अटैच है, वन टू थ्री फोर, तो इसको हम बोलेंगे फोर डिग्री कार्बन। और यहाँ पर ये कार्बन फिर से दो कार्बन से अटैच है तो ये टू डिग्री। और यहाँ पर ये वाला कार्बन तीन कार्बन से अटैच है, एक दो तीन, तो इसको हम बोलेंगे थ्री डिग्री कार्बन या tertiary carbon. Okay guys, thank you. Next video में बने रहिए मेरे साथ, जिसमें जिसमें हम एल्केन के नोमेनक्लेचर और एल्केन की प्रॉपर्टीज़ की बात करेंगे। तो अभी के लिए बाय, और मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thank you.